हर हर महादेव। एक प्रश्न पूछ रहे हैं कि जिनके माता पिता या अभिभावक मरणासन्न हो, मृत्यु के निकट हो, तो उनके पुत्र आदि को क्या करना चाहिए, उनकी क्या व्यवस्था की जाए। तो देखिए, शास्त्रों में वर्णन है, बड़े कुछ लघु उपाय भी बतलाए गए हैं। कुछ ऐसे ऐसे कार्य हैं जिनको करने से व्यक्ति की सद्गति होती है। मुख्य रूप से उन्हीं कार्यों को करने के लिए शास्त्र ने कहा है कि जिन कार्यों को करने की शास्त्रों में बड़ी महिमा है, जिनसे उस मरणासन्न व्यक्ति का कल्याण हो, उससे भगवत धाम की प्राप्ति हो और सद्गति हो, पापों से निवृत्ति हो। जितने जितने शास्त्रों में ऐसे कार्य बतलाए गए हैं उन सभी को करने के लिए शास्त्र में आज्ञा है। हो सके तो जैसे कोई ऐसा समय आ गया तो पावन भगवती भागीरथी का पावन तट मिल जाए तो कहना ही क्या है, ये सब व्यवस्था करनी चाहिए। क्यों गंगा जी के सान्निध्य में मोक्षदा पुरियों में अगर निवास हो जाए, है ना, और उसमें भी भगवत देव मंदिर के सानिध्य में हो जाए, तो ये सब बात बतलाई गई है। तो क्या करना चाहिए, भले ही भले ही घर में हो तो शैया पर प्राण त्याग को शुभ नहीं माना गया है, ठीक नहीं माना गया है, प्रायश्चित बतलाया गया है ऐसी अवस्था में। तो इसलिए गाय के गोबर से, देसी गाय के गोबर से जो भूमि को लीप करके उसमें दक्षिणाग्र कुशा रख करके काले तिलों को बिखेर दे और वहां उनको लिटाना चाहिए। जब लगे कि इनका कभी भी देहांत हो सकता है वृद्ध लोगों का, तो उनके पास में किसी उच्च सिंहासन पर थोड़ा सा ऊंचा करके और वहां वस्त्र आदि बिछा करके भगवान शालग्राम का जो है स्थापन करना चाहिए। पावन तुलसी की स्थापना करनी चाहिए। और लिखा हुआ है तुलसी के सानिध्य में अगर जो शरीर त्याग करते हैं तो उन्हें वैकुंठ की प्राप्ति होती है। तुलसी के जड़ की मिट्टी, यज्ञीय भस्म, घिसा हुआ भगवान को समर्पित किया हुआ चंदन, गोपी चंदन इत्यादि को और उनको लेप देना चाहिए पूरे शरीर में जो मरणासन्न है। या तो उनको स्नान कर दे, करवा दे, वे यज्ञोपवीत पहनते हैं तो यज्ञोपवीत बदल दे, नहीं तो प्रोक्षण इत्यादि करके और गंगा जल छिड़क करके ये सब कार्य कर देना चाहिए।
मृतात्म कोई भी व्यक्ति मरणासन्न है, अंतिम समय पर यदि उसके मुख में तुलसी दल, गंगा जल यदि आ जाता है तो उसकी कितने भी पाप परायण पापों की कितनी भी पूंजी क्यों ना हो, उन सबको जो है ध्वस्त करके भगवत धाम का वो अधिकारी होता है। अंतिम समय पे यदि भगवान नाम का स्मरण आ जाए, भगवत स्मृति आ जाए, तो ये तो परम कल्याणकारी है। इसलिए उस वक्त भगवान नाम संकीर्तन करना चाहिए और उनको भी बोलने के लिए प्रेरित करना चाहिए, उनसे भगवान नाम बुलाना चाहिए। अंत अंत काले च मामेव स्मरन् मुक्त्वा कलेवरम। गीता में भगवान ने महिमा बताई है कि मेरा स्मरण करते हुए जो शरीर का त्याग करता है वो मुझे ही प्राप्त करता है। इस दृष्टि से जन्म जन्म मुनि जतन कराही, अंत राम कही आवत नाही। अंत में भगवान की स्मृति पर आवश्यक है। लिखा हुआ है, शालग्राम शिला तत्र तुलसी च खगेश्वर विधेया सन्निधौ सर्पिर्दीपम प्रज्वालयेत पुनः। और वहां एक घी का दीपक, वो घृत का दीपक जला देना चाहिए। लिखा है शालग्राम शिला यत्र तत्र सन्निहितो हरि, जहां शालग्राम शिला रखी वहीं भगवान का सान्निध्य है। तत्सन्निधौ त्यजेत प्राणान याति विष्णोः परम पदम। और जो उनकी सानिध्य में, शालग्राम के सानिध्य में, भगवान श्री हरि की सानिध्य में जो शरीर त्याग करते हैं वो विष्णोः पदम याति, भगवान विष्णु के परम पद को जाते हैं। शालग्राम शिलातोयम यः पिबेद बिंदु मात्रकम स सर्व पाप विनिर्मुक्तो वैकुंठ भुवनम व्रजेत। एक कण भी यदि शालग्राम शिला का जल माने भगवान का चरणोदक जो पान कर लेता है वो वैकुंठ का परमाधिकारी हो जाता है, वैकुंठ धाम को, वैकुंठ भुवन को जाता है, ब्रजेत। तो ये व्यवस्था है। घी का दीपक जला देना है, निरंतर भगवान नाम संकीर्तन करना है और मुख में ये सब ये चीज डाल देना है। और बतलाया गया है कि ये जो मृतात्मा है, मरणासन्न है, उन्होंने कोई यदि व्रत किया हो और उसका उद्यापन नहीं किया हो तो अब अंतिम समय है, तो जो लिखा है कि जब तक अगर व्रत का उद्यापन नहीं किया जाता तब तक संपूर्ण फल की प्राप्ति नहीं होती है। तो ऐसी अवस्था में जो जो व्रत किए उन उनके निमित्त कि भाई यथाशक्ति दान कर देना चाहिए, कि उद्यापन के निमित्त दान करने से भी वो उद्यापन मान लिया जाता है और उसकी संपूर्ण विधि पूर्ण हो जाती है।
ऐसी अवस्था में ये पुत्रों को चाहिए कि उनसे कुछ दान जरूर करवाएं। जैसे यद्यपि अष्ट महादान, दस महादानों की चर्चा है, अन्नदान आदि न हो सके तो अन्नदान, गोदान, यथाशक्ति द्रव्यदान, हिरण्य आदि दान उनके हाथों से अवश्य करवा देनी चाहिए। लिखा है कि यदि कोई व्यक्ति है और उसके प्राण अटके हुए हैं, मृत्यु को प्राप्त नहीं हो रहा है और कष्ट पा रहा है, तो ऐसी अवस्था में जो उनके पुत्र आदि हैं, परिजन हैं, वे भी बड़े दुखी होते हैं और वे चाहते हैं कि अब तो इनका जो है शीघ्र ही भगवत धाम में निवास हो, पदार्पण हो। तो ऐसी अवस्था में ये बतलाया गया है कि उनके हाथों से, माने जो मरणासन्न व्यक्ति है उससे कुछ अन्नदान करवा देना चाहिए, द्रव्य दान करवा देना चाहिए और श्री गजेंद्र मोक्ष का पाठ करवाना चाहिए। तो शीघ्राति शीघ्र ही और प्राणों का प्रयाण होता है। एक बात और, कई लोग कहते हैं कि गरुण पुराण जो है मृत्यु के बाद ही होता है, पहले नहीं सुनना चाहिए। ऐसा नहीं है। हमारे पूज्य गुरुदेव कहते हैं कि गरुण पुराण को तो जीवित अवस्था में और स्वस्थ अवस्था में ही सुन लेना चाहिए, बाद में पुत्र आदि कराएंगे वो विधि है, वो भी होगा भले, लेकिन इसको तो पहले ही पढ़ना चाहिए। गरुण पुराण का विशेष रूप से प्रेत खंड, जिसमें ये सब बतलाया गया है कि और्ध्वदैहिक कृत्य कैसे हो, कैसे करना चाहिए, तथा जीवात्मा की गति आगति कैसे होती है, वो कौन सा कौन सा पाप करता है तो कौन से कौन से नरक में किस किस प्रकार वो प्रपीड़ित किया जाता है, प्रताड़ित किया जाता है, वो दंडित किया जाता है, तो ये सब होना चाहिए। यदि इसको व्यक्ति सुनता है कि ये पाप करने पर ये दंड मिलेगा, इस प्रकार मिलेगा, इस नरक में जाना पड़ेगा, तो पापों से निवृत्ति होती है, पाप परायणता छूट जाती है। इसलिए ये जरूर होना चाहिए। हर पुराण में अपराधों के हिसाब से उसको ये जो है क्या क्या दंड मिलता है, ये सब चर्चा है। श्रीमद् भागवत में भी नरकों का वर्णन है और बतलाया गया है कि ये ये कर्म करने पर ऐसे ऐसे नरक में जाना पड़ता है और वहां ये ये दंड मिलता है, इतने दिनों तक मिलता है, ऐसे ऐसे मिलता है। तो ये ये कोई ऐसा नहीं है डराया जा रहा है जी, ये जो निश्चित बात है कि जो जस करे सो तस फल चाखा।
कर्म प्रधान विश्व रच राखा, विश्व करे राखा। तो ये कर्म प्रधान है, जो जैसा करेगा वैसा उसको भोगना है। अवश्य में भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम, ये गरुण पुराण का ही है। तो इस दृष्टि से ये सब बतलाया गया है। लोग आजकल कथा व्यास भी लोग ये नहीं बतलाते हैं, भाई नरकों में तो तुम्हें जाना ही नहीं है। अरे तुम्हें नहीं जाना है तो व्यास जी ने लिखा ही क्यों था? जो अपराध करोगे तो नहीं जाना पड़ेगा क्या? जाना पड़ेगा। इसलिए पापों से प्रवृत्ति छूटे, इस इस दृष्टि से पहले ही सुन लेना चाहिए, पहले ही सुन सकते हैं। जैसे अठारह पुराण है वैसे ही गरुण पुराण है। गरुण पुराण को तो भगवान श्री हरि ने ही स्वयं कहा है और गरुड़ को सुनाया है। उनके जो प्रिय वाहन गरुड़ जी हैं उन्होंने प्रश्न पूछे हैं और भगवान श्री हरि श्रीमन नारायण विष्णु ने उनके उत्तर दिए हैं। तो यही ये पुराण है, इसी में यही जो है संवाद है। इसीलिए तो बात बात बीच में आता है ना कि अभी जैसे श्लोक पढ़ा था, शालग्राम शिला तत्र तुलसी च खगेश्वरा। खगेश्वर माने कहे माने पक्षियों के ईश्वर माने स्वामी हे गरुड़, ऐसा ऐसा होने पर ऐसा होता है, ये सब बतलाया गया है। तो इस दृष्टि से ये सब गरुण पुराण भी पुराण है, तो इनको भी सुनना चाहिए और जरूर ही हर व्यक्ति को न सुन सके तो पढ़ लेना चाहिए। गरुण पुराण की स्थिति जान लेनी चाहिए क्या कहता है, और अपनी स्थिति को सुधार लेना चाहिए। और मृत्यु के बाद भी हो सकता है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। तो ये सब नियम बतलाए गए हैं, इन नियमों का पालन करें। और ये पुत्र का कर्तव्य है कि अपने माता पिता का और्ध्वदय कृत्य करे तथा उनकी सदगति दिलाने में सहायक बने। इन सभी कृत्यों को प्रमाद रहित होकर के अवश्य ही करना चाहिए। ये जो बहुत अच्छा प्रश्न किया, और ये प्रश्न सार्वजनिक है, सार्वजनीन है, हर किसी को मरना है, मरना तो हर किसी को, ये मर्त्य लोक ही है, यहाँ तो हर किसी को जाना है। तो यदि मृत्यु सुधर गई तो अगला जन्म सुधर जाएगा, और मृत्यु यदि किसी की नहीं हुई तो आगे जन्म ही नहीं होगा। मृत्यु न होना यानी कि ए, समझ जाना कि ये मृत्यु की आत्मा की कहाँ होती है, शरीर की मृत्यु होती है। और ये सब उपाय लघु उपाय बतलाए गए हैं, भगवान नाम संकीर्तन आदि जो अभी गिनाए, इन सभी को करना चाहिए। ये जो प्रश्न है, ये प्रश्न बहुत ही उत्तम है। ये प्रश्न हरीश अग्रवाल जी वृंदावन से ही हैं, उन्होंने किया था, और ये हम सब लोग इस, इसका लाभ उठाएंगे। ठीक है, हर हर महादेव।